Hello friends, welcome to my youtube channel Educational Mandir. Friends, आज की वीडियो में हम ugc net history का दिसंबर 2010 का क्वेश्चन पेपर सोल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नांकित अभिलेखों में प्रशंसा या प्रशस्ति को पहचानें। तो इनमें से जो प्रशस्ति है वो है ऑप्शन वन, पुलकेशिन द्वितीय का ऐहोल अभिलेख, जिसकी रचना जो है वो पुलकेशिन द्वितीय के सामंत रविकीर्ति ने की थी। और दूसरी है समुद्रगुप्त का इलाहाबाद स्तंभ अभिलेख, और इसकी रचना जो है वो समुद्रगुप्त के दरबारी कवि हरिसेन ने की थी। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी, सिर्फ एक और दो सही है। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो के साथ सुमेलित करें और नीचे दिए गए कूट की सहायता से सही उत्तर का चयन करें। सूची एक में जो है वो सिंधु घाटी के नगर दिए गए हैं और सूची दो में नदियों के तट। तो किस नदी के तट पर कौन सा नगर स्थित था उनको जो है हमें मिलाना है। तो मोहनजोदड़ो जो है वो है सिंधु घाटी, सिंधु नदी के तट पर, रोपड़ सतलज नदी के, बनावली घग्गर नदी और हड़प्पा जो कि रावी नदी के तट पर स्थित है। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से प्रथम को अभिकथन ए और दूसरे को तर्कार कहा गया है। अभिकथन ए, ऋग्वैदिक काल के दौरान वर्ण व्यवस्था विद्यमान थी। ये जो कथन है वो गलत है। ऋग्वैदिक काल में जो है वर्ण व्यवस्था विद्यमान नहीं थी। वर्ण व्यवस्था तो आगे चलकर उत्तर का उत्तर वैदिक काल में जो है वो देखने को मिलती है। तर्क आर ऋग्वेद का मंडल दस चतुर्वर्ण व्यवस्था का उल्लेख करता है। ये सही कथन है। ऋग्वेद के दसवें मंडल में जो है वो हमें चार वर्ण दिखाई पड़ते हैं, जिसमें से जो है ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी। ए गलत है परंतु आर सही है। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित राजवंशों को नीचे दिए गए कूट का उपयोग करते हुए क्रम में व्यवस्थित करें। तो इसमें जो सबसे पहले जो वंश है वो है हर्यंक वंश, जिसकी स्थापना बिंबिसार ने की थी। उसके बाद अगले नंबर का जो है वो है नंद राजवंश, फिर तीसरे नंबर पे जो है वो मौर्य राजवंश और फिर शुंग राजवंश। तो इस तरह जो इसका क्रम है वो इनमें से कोई नहीं है, ये ऑप्शन जो है वो गलत है। अगला क्वेश्चन है, बुद्ध के जीवन के संदर्भ में निम्न सूचियों को सुमेलित कीजिए। कमल जो है वो बुद्ध के जन्म का प्रतीक है, घोड़ा गृह त्याग का प्रतीक था, चक्र जो है वो है प्रथम धर्मोपदेश और स्तूप महापरिनिर्वाण का प्रतीक है। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन टू। अगला क्वेश्चन है, बोधिसत्व का सिद्धांत किसके साथ संबंधित है? महायान बौद्ध धर्म, हीनयान बौद्ध धर्म, वज्रयान बौद्ध धर्म और थेरावाद बौद्ध धर्म। तो बोधिसत्व का सिद्धांत जो है वो महायान बौद्ध धर्म के साथ संबंधित है, ऑप्शन ए। अगला है, निम्नांकित स्थानों में चार बौद्ध परिषदें आयोजित की गई थी। नीचे दिए गए कूट के उपयोग द्वारा उन्हें क्रम में व्यवस्थित करें। तो सबसे पहले जो बौद्ध परिषद हुई थी वो हुई थी राजगृह में, उसके बाद जो दूसरे नंबर की जो है वो है वैशाली में, फिर पाटलिपुत्र में और फिर जो है वो कुंडलवन में हुई थी। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी। इनका सीक्वेंस याद रखने के लिए आप एक ट्रिक भी यूज कर सकते हैं, जैसे कि राजगृह में वैशाली पाटलिपुत्र को जन्म देकर कुंडलवन चली गई। जैसे वैशाली किसी रानी का नाम हो या फिर किसी स्त्री का नाम हो, तो राजगृह में वैशाली जो है वो पाटलिपुत्र को जन्म देकर कुंडलवन चली गई। तो इस तरह से जो है वो इनका सीक्वेंस हम ध्यान में रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से प्रथम को अभिकथन ए और दूसरे को तर्क आर कहा गया है। अभिकथन ए, सातवाहन समाज में मातृ तत्वों के अंश मिलते हैं, ये जो कथन है वो सही कथन है। तर्क आर, सातवाहन काल के दौरान वास्तविक शासक रानियां थी, राजा नहीं, ये कथन गलत है। वास्तविक शासक जो है वो राजा ही थे, रानियां नहीं थी। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, ए सत्य है परंतु आर गलत है। अगला क्वेश्चन है, अशोक ने निम्नांकित में से एक के लिए बिहार में बराबर और नागार्जुन पहाड़ियों पर सैल काटकर गुफाओं का निर्माण करवाया था। तो ये करवाया था आजीविक संप्रदाय के लिए, ऑप्शन डी। अगला है, मौर्य काल के दौरान बर्मा और सिलोन के साथ व्यापार के लिए प्रमुख बंदरगाह था अरिकामेडु, ताम्रलिप्ति, ब्रोच, सोपारा। तो मौर्य काल के दौरान जो व्यापार का प्रमुख बंदरगाह था वो था ताम्रलिप्ति, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, बुद्ध की छवि मस्तक के चारों ओर प्रभामंडल के साथ और उड़ते हुए गंधर्व आकृतियों और कमल के डिजाइनों से अलंकृत निम्नलिखित कला पद्धति में प्रकट होती है। कला की गांधार पद्धति, कला की गुप्त पद्धति, कला की मथुरा पद्धति, कला की अमरावती पद्धति। तो ये जो है वो प्रतीत होती है कला की मथुरा पद्धति में, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, भारत रोम के प्रभाव में आकर प्रौद्योगिकी रूप में सर्वाधिक लाभान्वित निम्नांकित में से किस शिल्प में हुआ? तो सर्वाधिक जो लाभान्वित हुआ था वो हुआ था कांच बनाना, ऑप्शन ए। उज्जैन को गुप्त शासकों की द्वितीय राजधानी किसके शासन के दौरान बनाया गया? कुमारगुप्त, चंद्रगुप्त द्वितीय, समुद्रगुप्त, स्कंदगुप्त। तो उज्जैन को जो है द्वितीय राजधानी बनाया गया था चंद्रगुप्त द्वितीय के समय में, ऑप्शन बी। चंद्रगुप्त द्वितीय ने जो है वो पाटलिपुत्र के साथ साथ जो है उज्जैन को गुप्त साम्राज्य की दूसरी राजधानी बनाया था। अगला क्वेश्चन है, शिक्षा के बौद्ध केंद्र निम्नांकित में से कौन से हैं? नालंदा, विक्रमशिला, कांचीपुरम, वाराणसी। जो बौद्ध केंद्र हैं वो है ऑप्शन ए नालंदा और ऑप्शन टू विक्रमशिला। इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी, सिर्फ एक और दो सही है। अगला क्वेश्चन है, संगम काल के दौरान कृषि की प्रमुख फसलें निम्नांकित में से कौन सी थी? धान और गन्ना, गेहूं और धान, गेहूं और जौ, धान और कपास। तो जो प्रमुख फसलें थी संगम काल के दौरान वो थी धान और गन्ना, ऑप्शन ए। अमीर खुसरो लिखित मिफ्ताह उल फुतूह में किस घटना का वर्णन है? तो मिफ्ताह उल फुतूह में जो है जिस घटना का वर्णन है वो है जलालुद्दीन खिलजी के सैन्य अभियान का, ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन से वक्तव्य सही है? ऑप्शन ए, अलाउद्दीन खिलजी ने मलिक काफूर को काकतीय राज्य को अपने राज्य में विलय करने का आदेश दिया। ये कथन जो है वो सही नहीं है। काकतीय शासक प्रताप रुद्र को अलाउद्दीन खिलजी का करदाता राज्य बनाया जाना था, ये सही कथन है। प्रताप रुद्र दिल्ली के सुल्तानों को नियमित रूप से वार्षिक कर भेजता था, ये कथन गलत है। प्रताप रुद्र को खुसरो शाह अपने अनुरक्षण में दिल्ली लाया, ये कथन भी गलत है। तो इसमें जो सही है वो है ऑप्शन टू। तो ऑप्शन बी जो है वो इसका राइट आंसर है, केवल टू। अगला क्वेश्चन है, नीचे दो कथन दिए गए हैं जिनमें से प्रथम को अभिकथन ए और दूसरे को तर्कार कहा गया है। ऑप्शन अभिकथन ए, शेख निजामुद्दीन औलिया ने सात सुल्तानों को एक के बाद एक दिल्ली की राजगद्दी पर आसीन होते हुए देखा, लेकिन वे कभी भी किसी के दरबार में मिलने के लिए नहीं गए। ये सही कथन है। तर्क आर वह सुहरावर्दी सूफी संतों को राज्य द्वारा प्रदत्त प्रश्रय से अप्रसन्न थे। ये कथन जो है वो गलत है। तो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, ए सही है परंतु आर गलत है। अगला क्वेश्चन है, यह किसका कथन है? यद्यपि कि केवल मुस्लिम जनसंख्या का दसवां भाग देवगिरी दौलताबाद पहुंचा, तथापि वे लोग शहर को उपजाऊ और समृद्ध बनाने में समर्थ हुए। Ibn Battuta, Shams Siraj Afif, Abd ul Malik Isami, Ziauddin Barani. तो यह कथन जो है वो जियाउद्दीन बरनी का है, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेल बिठाइए और प्रदत्त कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। वकील दर है जो वो है राज परिवार का प्रभारी अधिकारी, अमीर हाजिब दरबार में समारोह अधिकारी, आरिज मुबालिक मुमालिक जो सैन्य विभाग का महानियंत्रक और बारीद मुमालिक जो कि राज्य की समाचार एजेंसी का प्रमुख। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा वक्तव्य कबीर के बारे में सही नहीं है? ऑप्शन ए, जाति, नस्ल और धर्म पर आधारित मतभेद को वे नकार दिए। ये जो कथन है वो सही कथन है। वह धर्म ग्रंथ सम्मत ज्ञान के विरोधी थे, ये कथन सही नहीं है। वह खोखले कर्मकांडों के समर्थन को नकार दिए, ये भी सही है। वह भक्ति और श्रम के दर्शन के समर्थक थे, ये भी सही है। तो जो सही नहीं है वो है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, महमूद गवा ने बहमनी अभिजात्य वर्ग की शक्ति को कम करने के लिए क्या कदम उठाए? ऑप्शन वन, भू संपत्ति के आकार को कम कर दिया, ये सही कथन है। उस भूमि का परिमाण बढ़ा दिया जिसे राज भू संपत्ति के रूप में वर्गीकृत किया गया, ये भी सही है। भू राजस्व मांग की दर को कम कर दिया गया, ये जो कथन है वो सही नहीं है। गवर्नरों को एक से अधिक किले के ऊपर नियंत्रण करने से मना कर दिया, ये भी सही है। तो जो जो कदम उठाए गए थे वो है ऑप्शन वन, टू और फोर। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, archaeology art and religion new perspective on Vijayanagara का लेखक कौन है? Noboru Karashima, Anil Varghese, Kathleen D Morrison, Carla M Sinopoli. तो इसका जो लेखक है वो है Kathleen D Morrison, option C. अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित को सही का क्रमबद्ध कालक्रम में व्यवस्थित कीजिए। अकबर के समय की जो है घटनाएँ दी गई हैं, इनमें जो सबसे पहले जो हुआ था वो था दाग व्यवस्था को जारी करना, उसके बाद दूसरे नंबर पे दहसाला व्यवस्था को लागू करना, फिर जो है वो अकबर के द्वारा बारह सूबों की रचना करना और फिर दोहरे पद जात और सवार को जारी करना। तो सही जो क्रम है वो है इसका ऑप्शन ए में। अगला क्वेश्चन है, सूची एक का सूची दो से सुमेल कीजिए और सही उत्तर का चुनाव नीचे दिए गए कूट से कीजिए। झरोखा दर्शन की प्रथा का प्रारंभ जो है वो किया गया था 1580 ईस्वी में। कंधार की सफाविदों से पुनः प्राप्ति जो की गई थी वो 1638 ईस्वी में। बलख पर मुगल अधिकार जो कि 1646 ईस्वी में हुआ था और कांगड़ा विजय 1620। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, एक को कथन ए कहा गया है और दूसरे को कारण आर. अभिकथन ए, जहांगीर के शासनकाल में चित्रकारी कला उत्कृष्टता की पराकाष्ठा पर पहुँच गई थी। ये जो कथन है वो सही कथन है। वह वास्तुकलात्मक अलंकरण का विरोधी था, तो ये कथन जो है वो सही नहीं है। तो इसका जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन सी, ए सही है परंतु आर गलत है। अगला क्वेश्चन है, सूची एक का सूची दो से सुमेलित बैठाइए और प्रदत्त कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। इकबाल नामा जहांगीरी जो कि मोतमिद खां की है, तारीख रसीदी जो है मिर्जा हैदर दोगलत, शाहजहानामा इनायत खां और फुतुआत आलमगिरी ईश्वरदास नागर। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, सूची एक का सूची दो से सुमेल कीजिए और नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। सूची एक में स्मारक दिए गए हैं व सूची दो में शासक जिन्होंने उन्हें बनवाया था। तो सबसे पहले है ऑप्शन ए जामे मस्जिद चार मीनार, इसे बनवाया था मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने। हीरा मस्जिद का निर्माण करवाया था अब्दुल्ला कुतुब शाह ने। मोती मस्जिद शाहजहां और गोल गुम्बज अली आदिल शाह। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित इतिहासकारों में से किसने शिवाजी को मध्यकालीन समय के सर्वाधिक रचनात्मक प्रतिभावान व्यक्ति के रूप में देखा है? Vincent A Smith, M G Ranade, Jadunath Sarkar, A R Kulkarni. तो जदुनाथ सरकार ने जो है वो प्रभावी व्यक्ति के रूप में देखा है। अगला क्वेश्चन है, किसने मुगल साम्राज्य के पतन का महान फर्म, ग्रेट फर्म सिद्धांत का प्रयोग किया था? W C Smith, C A Bailey, J F Richards, Karen Leonard. तो इस सिद्धांत का जो प्रयोग किया था वो किया था option C J F Richards ने। अगला है, शिक्षा के क्षेत्र में भारतीय पहल को कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। इसमें जो सबसे पहले स्थापना की गई थी वो की गई थी हिंदू कॉलेज कलकत्ता की, जो कि 1817 ईस्वी में हुई थी डेविड हेयर के द्वारा। और अगला जो है दूसरे नंबर पे वो है बेथून स्कूल कलकत्ता, इसकी स्थापना जो है वो 1848 ईस्वी में की गई थी। उसके बाद तीसरे नंबर पे जो है एम ओ कॉलेज अलीगढ़, और फिर जो है वो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी चौथे नंबर पे। तो इस तरह से जो इसका सही सीक्वेंस है वो है ऑप्शन ए में। अगला क्वेश्चन है, तुहफतुल मुवाहिदीन के लेखक थे सर सैयद अहमद खान, राजा राममोहन राय, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, अल्ताफ़ हुसैन हाली। तो इसके जो लेखक थे वो थे राजा राम मोहन राय, ऑप्शन बी। किसने कांग्रेस को एक सूक्ष्मदर्शनी अल्पसंख्यका कहकर भर्त्सना की? Sir Syed Ahmad Khan, Lord Dufferin, Lord Curzon, Theodore Beck. तो कांग्रेस को जो है वो सूक्ष्मदर्शी और अल्पसंख्यका कहा था लॉर्ड डफरिन ने, ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, भारत में किस समय से आयकर स्थायी रूप से लगाया गया? 1860, अठारह उनहत्तर, अठारह सौ अठहत्तर, अठारह सौ छियासी। तो आयकर जो है वो स्थायी रूप से लगाया था 1860 ईस्वी में। अगला क्वेश्चन है, गारंटी पद्धति के अधीन जो ब्रिटिश कंपनियां रेलवे में निवेश करेंगी उन्हें आश्वासित लाभांश का वादा किया गया था। ये किया गया था पाँच प्रतिशत का। मौलाना अब्दुल बारी का संबंध रहा अलीगढ़ अलीगढ़ स्कूल, देवबंद मदरसा, फिरंगी महल स्कूल, नदवतुल उलेमा। तो इनका संबंध जो है वो फिरंगी महल स्कूल से है, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, किसने तर्क दिया कि खिलाफत आंदोलन भारतीय मुसलमानों में एक मध्यम वर्ग के उदय का परिणाम था? Peter Hardy, Francis Robinson, W C Smith, Mohammad Mujib. तो ये जो तर्क है वो है मोहम्मद मुजीब का, ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित घटनाओं को सही काल क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो इसमें जो सबसे पहले घटना है वो है बॉम्बे योजना, उसके बाद दूसरे नंबर पे जो है वो है वेवेल योजना, सेकंड नंबर पे वेवेल योजना, और तीसरे नंबर पे जो है वो कैबिनेट मिशन योजना, और लास्ट में जो है वो माउंटबेटन योजना। तो ऐसा जो है वो कोई ऑप्शन इसमें नहीं दिया गया, सभी ऑप्शन जो है वो गलत है। अगला क्वेश्चन है, कौन था जिसने पुणे में एक विधवा गृह खोला? विधवा पुनर्विवाह संस्था की स्थापना अठारह सौ तिरानवे में विधवा से विवाह किया और 1916 में स्त्रियों के लिए एक विश्वविद्यालय की बम्बई में स्थापना की। M G Ranade, professor D K Karve, Bal Gangadhar Tilak, G V Joshi. तो वो थे professor D K Karve, option B. अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। वांची अय्यर जो है वो है, इसका संबंध है तिन्नेवेली षड्यंत्र मुकदमा। टी के माधवन का संबंध जो है वो है वैकोम सत्याग्रह से। Srinivasa Pillai the Hindu Progressive Improvement Society और ई वी रामास्वामी नायकर, इनका संबंध है सेल्फ रिस्पेक्ट मूवमेंट से। तो इस तरह से जो उसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन डी। अगला क्वेश्चन है, निम्न इतिहासकारों में कौन सबाल्टर्न इतिहास लेखन से सहमत नहीं है? रंजीत गुहा, शहीद अमीन, विपिन चंद्रा, ज्ञान पांडे। तो जो सबाल्टर्न इतिहास लेखन से सहमत नहीं है वो है विपिन चंद्रा, ऑप्शन सी। अगला क्वेश्चन है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए और सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। तो महात्मा गांधी का जो है पत्र है वो है हरिजन, बाल गंगाधर तिलक का केसरी, मौलाना अब मोहम्मद अली हमदर्द और मौलाना अबुल कलाम आज़ाद अल हिलाल। तो इस तरह से जो इसका राइट आंसर है वो है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन रेशमी रुमाल षड्यंत्र का लेखक था? मौलाना अब्दुल बारी, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद, जफर अली खान, उबैदुल्ला सिंधी। तो रेशमी रुमाल षड्यंत्र का जो लेखक है वो है ऑप्शन डी उबैदुल्ला सिंधी। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित घटनाओं को सही कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो इनमें जो सबसे पहले घटना हुई थी वो है मुजफ्फर में बम धमाका, उसके बाद दूसरे नंबर पे जो है वो लाहौर षड्यंत्र केस, फिर काकोरी केस और फिर जो है वो चिटगांग आर्मरी रेड केस। तो इस तरह से जो इसका राइट सीक्वेंस है वो है ऑप्शन ए। अगला क्वेश्चन है, भूदान आंदोलन को किसने प्रारंभ किया था? महात्मा गांधी, जयप्रकाश नारायण, विनोबा भावे, काका कालेलकर। तो विनोबा भावे ने जो है वो भूदान आंदोलन प्रारंभ किया था। अगला क्वेश्चन है, किसे मानववादियों के राजकुमार के रूप में जाना जाता था? Francisco Petrarch, Dante, Boccaccio, Erasmus. तो मानववादियों के राजकुमार के रूप में जो है वो पेट्रार्क को जाना जाता था, ऑप्शन ए। कौन देश सोलहवीं शताब्दी में एक राष्ट्र राज्य के रूप में नहीं विकसित हो सका? England, France, Germany, Spain. तो जर्मनी जो है वो राष्ट्र राज्य के रूप में विकसित नहीं हो सका। अगला है, सूची एक को सूची दो से सुमेलित कीजिए तथा सूचियों के नीचे दिए गए कूट से सही उत्तर का चयन कीजिए। नेपोलियन बोनापार्ट का जो कथन है वो है ऑप्शन फोर, मैं क्रांति का पुत्र हूँ। जा जो जैक रूसो का जो है वो है ऑप्शन थ्री, मनुष्य स्वतंत्र पैदा हुआ है किंतु हर जगह जंजीरों से बंधा हुआ है। क्रोसी का जो कथन है वो है समस्त इतिहास समकालीन इतिहास है। और मादाम रोला का जो है वो है स्वतंत्रता तुम्हारे नाम से क्या अपराध किए जाते हैं। तो इस तरह से जो इसका सही उत्तर है वो है ऑप्शन बी। अगला क्वेश्चन है, किसने उपयोगितावाद के सिद्धांत को प्रतिपादित किया था? David Hume, John Stuart Mill, Jeremy Bentham, Eric Stokes. तो उपयोगितावाद के सिद्धांत का प्रतिपादित किया था जेरेमी बेंथम ने, ऑप्शन सी। विश्वव्यापी मंदी से उत्पन्न आर्थिक संकट का सामना किस नीति को अपनाकर किया गया? उत्प्रेरक, मार्शल योजना, न्यू डील, खुले द्वार। तो ये किया गया था न्यू डील को अपनाकर, ऑप्शन सी। तो इसी के साथ जो है हमारा आज का पेपर कंप्लीट होता है। धन्यवाद।